कड़ाके की सर्दी पड़ रही है, इस सर्दी से बचने के लिए आज मैं आपके लिए लाई हूँ बहुत ही टेस्टी और हेल्दी ये लड्डू की रेसिपी। आज हम Alsi ke laddu बनाएंगे, जो आप देख सकते हैं देखने में जितने अच्छे लग रहे हैं, खाने में भी उतने ही टेस्टी लगते हैं। आप सभी जानते हैं कि अलसी एंटीऑक्सीडेंट गुणों से भरपूर होती है। Alsi ke laddu आपको इस सर्दी में खाने से आप सर्दी जुकाम से बचे रहेंगे। ये शरीर को गर्म रखते हैं, दिल से लेकर डायबिटीज़ को कंट्रोल करने तक इसमें औषधीय गुण पाए जाते हैं, वज़न कंट्रोल करते हैं, कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल करते हैं। तो मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए एकदम सॉफ्ट बहुत ही टेस्टी हमारे ये लड्डू बनके तैयार होते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। Alsi ke laddu बनाने के लिए यहाँ पर मैंने 500 ग्राम अलसी ली है, एक बड़ा कप ली है। कोई भी कटोरी, गिलास या कप आप सेट करने नाप के लिए, जिससे आपके लड्डू परफेक्ट बनेंगे। तो गैस पे हमने एक कढ़ाई रख दी है, इसमें हम डाल देंगे अलसी और धीमी गैस पर हम इसको चटकने तक भून लेंगे। हमें इसमें घी, ऑयल कुछ भी नहीं डालना है, सूखा ही भूनना है। तो दो से तीन मिनट के बाद देखेंगे कि अलसी हमारी चटकने लगी है, जिस तरह से तिल चटकते हैं। तो इसको हमने भून लिया है, बहुत ज़्यादा हमने इसको अभी नहीं भूना है। तो इसको एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। सेम कढ़ाई हमने दोबारा से ले ली है, तो इसमें मैं डाल रही हूँ आधा कप तिल। तिल भी आप जानते हैं कि गर्म होते हैं तो सर्दी में बहुत फ़ायदा करते हैं। इनको भी धीमी गैस पर हमने दो मिनट के लगभग भून लिया है, तो इनको भी हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब इसी कढ़ाई में मैंने मेजरिंग कप से आधा कप लिया है देसी घी। जी हाँ, आप लड्डू देसी घी में ही बनाएं, तब आप देखेंगे कि इनका स्वाद बहुत अच्छा आता है। तो घी को हम हल्का सा गर्म कर लेंगे। जैसे ही घी हल्का सा गर्म हो जाएगा तो जिस कप से हमने अलसी ली थी उसी कप से नाप के मैं गेहूं का आटा ले रही हूँ। सारी चीज़ें मैं आपको नाप के बता रही हूँ, जिससे जो आपके लड्डू हैं वो भी एकदम परफेक्ट बने। तो अब हम इसमें डाल देंगे गेहूं का आटा। धीमी गैस पर हम इसको बराबर से चलाते हुए सुनहरा होने तक भून लेंगे। आप इसको तेज़ आंच पर बिल्कुल भी ना भूनें, इस बात का आपको ध्यान रखना है। और घी जितना मैंने बताया है उतना ही आप इसमें ऐड करें, तभी आपके लड्डू एकदम परफेक्ट बनेंगे। तो जो भी गांठें इसमें बनती जाएंगी साथ के साथ हम उनको मैश करते जाएंगे और आटे को भून लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कलर से ही पता पड़ रहा है कि जो हमारा आटा है वो अच्छे से भुन गया है। बहुत अच्छी सी इसमें से खुशबू आ रही है, मैं आपको पास से दिखा रही हूँ, इसमें लम्स वगैरह कुछ भी नहीं है। ये देखिए, तो अब हम इसको भी एक बड़े बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। गैस की फ्लेम को अभी हम ऑफ़ नहीं कर रहे हैं, सेम कढ़ाई हम दोबारा से लेंगे। तो अब सेम कढ़ाई हमने दोबारा से ले ली है। इसमें एक कप मैंने लिया है सूखा नारियल कद्दूकस किया हुआ, इसको भी एक मिनट तक हल्का सा ड्राई रोस्ट कर लेंगे। तो इसको भी हमने ड्राई रोस्ट कर लिया। इसको भी जिसमें हमने आटा निकाला है उसी परात में या भगोने में, जिसमें भी आप निकाल रहे हैं उसी में ट्रांसफ़र कर लेंगे। सेम कढ़ाई हम दोबारा से ले लेंगे। इसमें मैं डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच देसी घी।
और घी को हम थोड़ा सा गर्म कर लेंगे। जैसे ही घी गर्म हो जाएगा तो यहाँ पर मैंने मेजरिंग कप से ही आधा कप बादाम लिए हैं। आप बादाम और काजू दोनों चीज़ें ले सकते हैं। तो बादाम को हम थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। जैसे ही बादाम थोड़े से फ्राई हो जाएंगे तो इस तरह से किनारे पे करते हुए हम इनको एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अभी कढ़ाई में घी बचा हुआ है तो यहाँ पर तीन से चार छोटे चम्मच, या आप कप से देखें तो एक चौथाई कप यहाँ पर मैंने गोंद ली है। इसको छोटे टुकड़ों में तोड़ लिया है। बड़े टुकड़े आप न लें क्योंकि वो अंदर तक अच्छे से फ्राई नहीं होगा। उसको आप छोटे टुकड़ों में कर लें जिससे जो गोंद है वो अंदर तक फ्राई हो जाएगा। और आप देखेंगे गोंद भी बहुत फ़ायदेमंद होता है, कमर दर्द में बहुत आराम मिलता है, सर्दी में गर्म रहता है। तो इसको भी हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। गोंद को अच्छे से फ्राई करना बहुत ज़रूरी है। अगर वो अच्छे से फ्राई नहीं होगा तो जब आप लड्डू खाएंगे तो वो दांत में चिपकेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसको हमने अच्छे से फ्राई कर लिया है। तो इसको भी हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। अब हमने ले लिया है एक मिक्सी जार। अलसी हमारी ठंडी हो गई है तो इसको हम मिक्सी जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे। साथ में तिल भी हमारे ठंडे हो गए हैं। इसी जार में हमने जो तिल लिए हैं उनको भी हम ट्रांसफ़र कर लेते हैं। अब हम दोनों चीज़ों को बारीक पीस के तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाती हूँ कि दोनों चीज़ें हमने पीस के तैयार कर ली हैं। तो यहाँ पर हमने एक खलबट्टे में गोंद को ले लिया था। आप चाहें तो चकले पे डाल के बेलन से इनको क्रश कर सकते हैं। अब हम इनको क्रश कर लेंगे इस तरह से। अगर आपको कोई पीस लग रहा है कि वो क्रश नहीं हो रहा है तो उसको आप अलग कर लें, दोबारा से उसको घी में फ्राई कर लें, तब उसके बाद यूज़ करें। तो अच्छे से हमने गोंद को भी यहाँ पर क्रश कर लिया है। ये देखिए, मैं आपको पास से दिखाती हूँ कि जो गोंद है वो अच्छे से क्रश हो गई है। तो अब हमने दोबारा से कढ़ाई ले ली है। इसमें एक चम्मच में डाल रही हूँ देसी घी। लड्डू हमने देसी घी में ही बनाए हैं, ऑयल वगैरह का यूज़ नहीं किया है। तो जैसे ही घी गर्म हो जाएगा तो तिल और अलसी हमने पीस के तैयार किए थे उनको हम कढ़ाई में डाल देंगे और इनको दो से तीन मिनट हम ज़रूर भूनेंगे। तब आप देखेंगे कि इन लड्डुओं का टेस्ट जो है ज़बरदस्त आता है। आपको बहुत ही पसंद आने वाले हैं ये लड्डू। तो धीमी गैस पर दो से तीन मिनट हम इन अलसी को दोबारा से भून लेंगे और आप देखेंगे कि इसमें से बहुत अच्छी सी खुशबू आने लगेगी। तब तक हमें इसको भूनना है और धीमी गैस पर ही भूनना है, बराबर से चलाते हुए। तो यहाँ पर अलसी ये भुन गई है। गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे। उस अलसी को भी हम जिसमें आटा हमने ट्रांसफ़र किया था उसी के साथ ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो सेम कढ़ाई हमने दोबारा से ले ली है। इस कढ़ाई में मैं डाल रही हूँ आधा कप पानी। मेजरिंग कप से मैं ले रही हूँ पानी, आप कटोरी से ले सकते हैं। तो जैसे ही पानी हल्का सा गर्म हो जाएगा तो यहाँ पर जिस कप से मैंने अलसी ली थी उसी कप से मैंने यहाँ पर गुड़ लिया है। अगर वेट से देखें तो ये 500 ग्राम गुड़ है, 500 ग्राम ही मैंने अलसी ली थी। तो आप किसी भी तरह से इसको नाप के ले सकते हैं, कप के हिसाब से या वेट के हिसाब से। तो अब हम गुड़ को अच्छे से घुलने देंगे, चलाते रहेंगे थोड़ी थोड़ी देर के बाद। गैस की फ्लेम को हमने हाई पे रखा है।
तो थोड़ी देर के बाद आप देखेंगे कि गुड़ जो है हमारा पिघलने लगा है। पूरी तरह से इसको पिघलने देते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे गुड़ पूरी तरह से पिघल गया है। तो अभी इसमें कोई भी तार नहीं बन रहा है। इस चाशनी को थोड़ा सा हम गाढ़ा करेंगे चलाते हुए, बराबर से तले में से लेते हुए हम इसको चलाते रहेंगे। तो थोड़ी देर के बाद इस तरह से चेक करेंगे तो आप देखेंगे स्पेटुला से गिराएँगे तो एक पतला सा तार दिखाई देगा। मैं कटोरी में भी करके आपको दिखाती हूँ। तो इस तरह से ये देखिए एक पतला सा तार हमें दिखाई दे रहा है। बस इतनी ही चाशनी हमें पकानी है। गैस की फ्लेम को धीमा कर देंगे। फटाफट से मैं इसमें ऐड कर रही हूँ पाँच से छः हरी इलायची क्रश की हुई। साथ में ही जो बादाम हमने फ्राई किए थे उनको कट कर लिया है और जो गोंद हमने क्रश किया था उसको भी हम इसी में डाल देंगे। ठंड की वजह से घी से वो जल्दी से जम जा रहा है तो इस जल्दी से फटाफट से ऐड करना है। अच्छे से मिक्स कर लेते हैं सारी चीज़ों को। गैस की फ्लेम को हम ऑफ़ कर देते हैं और इस गुड़ की चाशनी को फटाफट से जिसमें हमने गेहूँ का आटा और अलसी निकाले थे उसी परात में हम इसको ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब ये प्रोसेस हमें थोड़ा सा फास्ट करना है। अभी ये काफ़ी गर्म है तो हम भी इसको हम हाथ से नहीं मिक्स करेंगे, स्पैटुला से ही अच्छे से मिक्स करेंगे जिससे कि थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा, हमारे छूने लायक हो जाएगा। अभी हम छुएंगे तो हमारे हाथ जलने लगेंगे। स्पैटुला से मिक्स करने के बाद अब हम इसको हाथ से अच्छे से मिक्स करेंगे। अभी ये इतना गर्म है कि हम हाथ से इसको आसानी से छू सकते हैं। तो सारी चीज़ों को हम हाथ से अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए अच्छे से मिक्स कर लिया हमने। तो अब हम इसके लड्डू बनाएंगे। फटाफट से हम ये लड्डू बनाएंगे क्योंकि सर्दी का टाइम है, घी जल्दी से सेट होने लगेगा। तो ये देखिए हाथ से दबाते हुए यहाँ पर हमने लड्डू बना के तैयार कर लिया। लग रहा है ना देखने में अच्छा। एक और मैं आपको बनाती हूँ। तो जिस साइज़ के आपको लड्डू बनाने हो उतना मिक्सचर लेंगे। हाथ से दबाते हुए इनको गोल करेंगे, लड्डू की शेप देंगे। लड्डू का साइज़ आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग छोटा या बड़ा रख सकते हैं। तो इसी तरह से हम अपने सारे लड्डू बना के तैयार कर लेंगे। तो ये देखने में जितने अच्छे लग रहे हैं, खाने में भी उतने ही टेस्टी लगते हैं, हेल्दी होते हैं, औषधीय गुणों से भरपूर होते हैं। तो ये देखिए लड्डू हमने बना के तैयार कर लिए हैं। यहाँ पर मैं एक लड्डू आपको तोड़ के दिखाती हूँ कि कितने बढ़िया हमारे ये लड्डू बन के तैयार हुए हैं। तो कड़ाके की सर्दी पड़ रही है, आप मेरी ये लड्डू की रेसिपी को बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिए जिससे आप सर्दी जुकाम से दूर रहें।